नया साल आ रहा है, कुछ मीठा तो बनता ही है सारा साल बाहर मार्किट की हम मिठाईयां खाते हैं आज हम बनाते हैं बहुत ही कम समय में गाजर का हलवा जो आपको बिल्कुल भी आलस नहीं होगा बनाने में कि जब भी दिल करें आप दस मिनट में गाजर का हलवा बना के खा सकते हैं सर्दियों में तो गाजर के हलवे की बात ही कुछ और है तो थंड भी दूर हो जाएगी तो हम स्टार्ट करते हैं गाजर का हलवा बनाना मुझें की कॉंट तो स्टार्ट करते हैं का हल्वा बनाने के लिए अक्से दो किलो अर ल है ऊछेसे छील कर धोक काशल कर शिलने के बाद आप को गाजर को कूकर में डालना है जैसे ही आपकी गाजरें अच्छे से हिला लियां आपनी गाजर को तो कुकर का ढखकन बंद करके उसको विसल्स दिलवानी हैं आपको देखिए गाजर इस तरह से हो जाएगी पक चुकी है गाजर उसमे पानी है गाजर में हम इस पानी को अच्छी से सुखा देंगे फुल फ्लेम पे गाजरें इस तरह से हो जाएंगे पानी सूप चुका है गाजर का अभी हम इसमें चीनी डालेंगे टेस्ट देख लीजेगा चीनी का आपको ज्यादा चैप पसंद है या कम पसंद है अच्छे से हिलाएंगे गाजर को मेक्स करेंगे अब यह जो चीनी वाला पानी है गाजर के अंदर इसको भी अच्छे से सुखा देंगे आजर को यह जैसे ही चीनी का पानी सूखते है तो इसमें खोवार देख लाइब देख लाइब देख लाइब देख लाइब डालेंगे मार्टिट से लेकर आप देख लीजेगा आपको कितना डालना है खोवा आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं अच्छे से मिक्स करेंगे कोई को अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम भाडा डालेंगे इसमें बादाम और काजू काटकर अच्छे से मिक्स करेंगे तो हमारा हलवा प्यार है गाजन्य का इसको गजरेब भी बोलते है गाजर पाक भी बोलते हैं इसको सर्व करते हैं गर्मा-गरम सर्दियों में तो यह सर्दी भगाने वाली डिश है गे कितना अच्छा लग रहा है अगर आपको गाजर का हलवा पसंद आया है बहुत आसान तरीके से तो चैनल को subscribe कीचिए, comment कीचिए, like कीचिए और जाद से जादा share कीचिए और ऐसी नहीं नहीं रेस्पीस लाने के लिए मुझे बताइए मैं कौन कोन सी रेस्पी लाऊं मुझे comments भी कीचिए Thanks for watching, Bye bye Happy New Year, आशा करते हैं ये साल आपका खुश्यों भरा रहे झाल झाल